संसद में महिला आरक्षन बिल पेश होने के बाद संम्मिधान संदेश यात्रा का हुआ आगास आक्रोशित लोगों ने कि नारे बाजी अपने अधिकारों के लिए जातिगत जन्रणा की उठी मांग यदी OBC को आरक्षन नहीं तो चुनाव का होगा बहिशकार सरकार में महिल की भागिदारी के लिए संसद में किये गए महिला आरक्षन बिल के पास होने के बाद अब OBC महासबा अपने अधिकारों को लेकर सड़क पर उतर चुकी है पूरे प्रदेश सहित रीवा जिले में आज सम्मिधान संदेश यात्रा निकाली जा रही है जिसमें OBC महासबा के पदाधिकारी सहित भारी संख्या में लोग सम्मिलित हुए पदाधिकारी का कहना है कि सदियों यों की लडाई है खत्म नहीं होगी OBC देश की सबसे बड़ी कौम अपने अधिकार से वंचित है और वहाँ अपने अधिकार को लेकर रहेगी सम्मिधान संदेश यात्रा के दौरान मौजूदा सरकार के खिलाफ नारे बाजी करते हुए OBC महासबा ने कहा कि आज बाबा भीमराफ अमबेड करके लिखे सम्मिधान को बचाने की आवशकता है जिसमें सभी समाज को समानता का अधिकार दिया गया है लेकिन आज इस सम्मिधान की अंदेखी करके देश की सबसे बड़ी काम की उपेक्षा की जा रही है सम्मिधान संदेश यात्रा में शामिल पदाधिकारी ने कहा कि यदी सरकार डाल नहीं रही है तो जातिगत जंगरना क्यों नहीं करतेगा चुनाब को हटाते हुए पहले जातिगत जंगरना करे तब उसे OBC की ताकत का पता चलेगा जी OBC के द्वारा हाँ सरकार खड़ी होती है इस OBC की अपेक्षा की जा रही है और सम्मिधान की अंदेखी की जा रही है आपको बता दे कि सम्मिधान संदेश यात्रा OBC महासभा के द्वारा पूरे प्रदेश सहित वीवा जिले में निकाली जा रही है जो सभी विधान सभाग शेत्र में भ्रमन पूर्व में जाना चाहूंगे कि हमारे जो हमारे महापूरुस थे तो हमारे महापूरुसों ने सद्यों से लड़ाई लड़ते आये हैं और 75 साल देश के आजादी के बाद भी हमारे जो भी नेतरुत किये लोग सभाग के अंदर उन्होंने भी इस बात को रखा लेकिन सारे बिल पास हो रहे हैं लेकिन एक ओवी सी ही ऐसा क्यों है कि जिसको लटकाक रखा गया देश की सबस्य बड़ी कौम यह ओवी सी और ओवी सी आज तक अपने हख अधिकार से बन चीत है क्यों आखिर इतने सारे लोगों के होते हुए भी आखिर ओवी सी क्यों सबको अपना अ मीडियम के माद्यम से ये मेंसे दूर दूर जाएगा और सारे हमारे भाई बहन आकर रोड पे आएंगे अगर हमें मानते हैं कि अगर हमारा सब मीदा हमारा ये आरच्णों वापस नहीं करते हैं ये बिल पास नहीं करते हैं तो आप मागने की जुरोत नहीं है हम छीन के रह एपनी डौटी सेखते हैं इसलिए मैं भाईयों से खासकर भाईयों से जदास-जदा महलाओं को भिलाएं हमारी जिन संख्य और अब हमारी चिंता कोई कर न करें हमें अपनी चिंता कुद है हम अपने आधिकार स्वर्म लेने के लिए और ले करेंगे यह लडाई अब रुकन वाली नहीं है कि आप लोगों को सब्सक्राइब कर दिया है लेकिन वी सी की जब बारी आती है तो यह कह के गुमरह कर दिया जाता है कि यह सी की आता इसलिए का चाहिए लेकर आप जब तो अगर आपको डर है दूद को दूद को मैं कर दें के पानी हो जाएगा क्यों नहीं कर आते हैं अगर आप हुमारा अधिकार नहीं दे सकते हैं, देर लगता है, बिल पास करने बेर लगता है, तो अब इसी जन्दगर्णा का बाओ, बरने यह चुनाओ खारीच करो, चुनाओ से पहले अब इसी जन्दगर्णा हो जानी चाहिए, क्या आईसी सकती है सरकार के पास, क्यो डर कि अगर सरकान नहीं देती है तो हम लोगों को चीनना है अगर नहीं देती है हम बोड का बहिस्कार करेंगे चुनाव का बहिस्कार करेंगे वी स्थी कोई डालने जाएगा यहीं इसकारा है आज हमने संधर संधेश यात्रा सुरू की है बिंद के रीवा संभाग में, 22 तारी को हमारी यात्रा बिंद के सहडोल संभाग में प्राइराम वो चुकी है पूरे जो ऐसे लोग हैं जो सम्विधान की भावना को नहीं समझता है उस भावना को समझाने के लिए और सम्विधान ने हमको क्या मौली का धिकार दिये हैं और हमारा क्या-क्या राइट्स है एक जंज अगरू तक चलाने के लिए यात्रा का सुरुआत हम लोगों ने किया ह यह रिवा जिले की हर विधान सवा में सेमरिया, सिरमोर, त्योथर, मनगमा, महुगांज, देवतलाब और इसके बाद यात्रा निकल जाएजी सीधी जिले, वहां सिहाबाल, बाहरी से वहां जितनी विधान सवाएं हैं उसके बाद यात्रा लोटे के गुड़ हो उसके बा जाएं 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 जाए कर तूबल को थे झेल न खूओड़ टायरा दे कि दो मिलार के लिए इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जारिया बने रहे हमारे साथ नमश्कार